तो महापर्व छठ की जो तैयारी है वो जोरों पर है। हमारे साथ गौतम जुड़े हुए हैं। गौतम, कहाँ पर आप मौजूद है फिलहाल और किस तरीके की जो तैयारी है वो घाट पर नजर आ रही है?
देखिए, हम पटना के अभी कलेक्ट्रेट घाट पे खड़े हैं और यहाँ की जो स्थिति है मैं आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखा दूं कि जो आज कार्य जो हो रहा है, अब कल जो है नहाए खाए की जो है वो दिन शुरू हो जाएगा और कल ही के दिन से छठ का ये जो पूरा व्रत जो होता है उसमें लोग जो होते हैं पूरी तरह से पूरी तरह से जुड़ जाते हैं और जो भी कार्य होता है वो पहला दिन यानी कल ही से माना जाता है। नहाए खाए में सबसे बड़ी बात यह होती है कि लोग कल से ही गंगा जल अपने घर पर ले जाते हैं। जो कार्य होता है, चाहे वो कल का जो एक अंतिम भोजन जो व्रती होते हैं उनको जो ग्रहण करना होता है वही होता है। और उसके बाद जो कहा जाता है कि अब खरना और जो जो अर्घ के बाद जो होता है उसके बाद ही जो है छठ व्रती को अन्न ग्रहण करना होता है। देखिए, ये पूरा जो एक मैं तस्वीर आपको जो दिखा रहा हूँ ये पटना का कलेक्टर घाट है और यहाँ पे जो एक पुरानी परंपरा चली आ रही है, पटना में ही लोग खासकर जो है छठ पूजा करने के लिए पहुंचते हैं और उनकी एक सोच होती है, जो पुराना जो एक भीड़ जो होता था वो पटना के कलेक्ट्रेट घाट पर पहुंचता है। मगर धीरे धीरे जैसे गंगा कम होती गई, अब पटना का कलेक्ट्रेट घाट तो यहाँ पर पानी आपको नहीं मिलता था, हर साल ये तस्वीरें रहती थी, मगर एक रास्ता रहता था यहाँ से एक किलोमीटर की दूरी पर, जो मैं आपको तस्वीर के माध्यम से दिखाना चाहूंगा कि वहां पे कुछ पंडाल बनाए गए हैं, कुछ पोकलेन जेसीबी काम कर रहे हैं घाट को सुरक्षित करने के लिए, मगर रास्ता जो है आपको इस बार जिला प्रशासन और नगर निगम की जो जिम्मेवारी थी वो यहाँ पर मुहैया आपको कराने में असमर्थ दिख रही है। देखिए, अभी कुछ देर पहले नगर आयुक्त की तरफ से जो है हमने जानकारी भी ली कि आज जो ये काम किया जा रहा है क्या संभव है, क्या संभावनाएं हैं, क्योंकि देखिए तिरानवे घाट है और उसमें लगभग दस घाट को जो है असुरक्षित घोषित कर दिया गया। अभी तक फाइनल जो कहा जाता है कि घाटों की सूची जो जिला प्रशासन के माध्यम से जो आ, मीडिया को आती थी, क्योंकि लोगों को भी ये जानकारी होनी होती है कि किस घाट को सुरक्षित किया गया है कि वो वहां पर जाके छठ पूजा कर सके, तैयारियां पहले से होती है, मगर अभी तक जो कहा जा सकता है कि ये तो लिस्ट भी नहीं आई और ये उम्मीद अभी शाम तक जताई जा रही है कि शाम तक जो है जितने सुरक्षित घाट है उनकी सूची दी जाएगी। देखिए, पहुंच पथ को लेकर जो है पटना कल प्रमंडलीय आयुक्त जो है संजय जायसवाल जी जो संजय जायसवाल जो है वो यहाँ पर पहुंचे थे, पटना के जिलाधिकारी पहुंचे थे, उन्होंने यहाँ की स्थिति के बारे में जाना। नगर आयुक्त जो है जिनके ऊपर ये जिम्मेवारी है कि घाटों को सुरक्षित और जो कहा जाता है कि सुविधापूर्ण करके छठ व्रतियों के लिए तैयार किया जाए। मगर मैं आपको तस्वीरों के माध्यम से एक और भी तस्वीर दिखाऊंगा, थोड़ा मुझे नीचे उतरना पड़ेगा।
जी।
जो मजदूर है काम के लिए यहाँ लगे, ये देखिए यहाँ के कैमरे के तस्वीर से मैं आपको दिखा दूं, सुनील थोड़ा सा इधर आके दिखाइए। वहां पर एक पीपा पुल बनाने की कोशिश हो रही है। ये पीपा पुल जहां पे जेसी जेसीबी काम कर रहा है वहीं पर पीपा पुल बनाने के रास्ता, और यहाँ से महज एक किलोमीटर की दूरी रह जाती छठ व्रतियों के लिए। महेंद्रू घाट, अंटा घाट और कलेक्ट्रेट घाट, ये तीन घाट जो है बहुत महत्वपूर्ण घाट है। इन तीनों घाट पर जो छठ व्रतियों की भीड़ होती थी बहुत ज्यादा होती थी, और भीड़ जो छठ में होता है उसको देखते हुए अगर घाटों को अगर शुरू कर दिया जाता तो कहीं ना कहीं जो एक क्राउड, जो एक लंबा क्राउड जो यहाँ से पैदल सफर करके इन घाटों पर जाता था, क्योंकि कलेक्ट्रेट का घाट भी जो है, जो आगे जो मुख्य धारा है गंगा का, वहां पर वो समतल है, अब काफी बड़ा है। मगर अब इस तरह की तैयारी जो है आज पूरा दिन लगभग मान के जा चला जाए कि निकल गया, और शाम तक जो है ना लाइटिंग है ना कुछ है, किस तरह से काम होगा आप समझ सकते हैं। पोकलेन लगा हुआ है, आधा डूबा हुआ पानी में और उसी तरह से काम हो रहा है। ये बनाने की कोशिश जरूर हो रही, मगर ये नगर आयुक्त की तरफ से भी ये साफ कर दिया गया है कि उम्मीद कम है और लोग जो जाना चाहेंगे कलेक्ट कलेक्ट्रेट घाट पर, बांस घाट या अंटा घाट पर, तो उन्हें एक रास्ता जो दिया जाएगा बांस घाट से दिया जाएगा। बांस घाट की मैं आपको इस बार तस्वीर दिखा दूं, वहां भी मैं कैमरे की नजर से आपको दिखाना चाहता हूं कि वहां पर आप देखिए पानी, गंगा का जलस्तर जो है इस बार बढ़ा हुआ था, पानी कम ज्यादा नहीं हुआ, जिस कारण से बहुत सारे इलाके में पानी अभी भी लगा हुआ है और जो कुछ इलाके सूखे हैं वो दलदली है। लोगों के लिए रास्ता जो बनाना है वो जिला प्रशासन और नगर निगम का, का दायित्व है और अभी तक जो है ये रास्ता पूरा नहीं होने के कारण जो अगर बांस घाट के पास से भी अगर आप रास्ता जाते हैं तो यहाँ से आपको ये देखिए पूरा जो इलाका है तो डूबा हुआ है वो तो पार करना ही पड़ेगा। उसके बाद एक लंबी दूरी जो है आप यहाँ पे आप देख सकते हैं जहां पर घाट बनाया गया है, उस घाट तक आने के लिए आपको कम से कम ये जो एक डिस्टेंस है, रफ डिस्टेंस में बता रहा हूँ, फाइनल ये नहीं है, तीन किलोमीटर का ये जो सफर होगा ये आपको तय करना पड़ेगा। तो यानी जो वैसे छठ व्रती जो चलने में असमर्थ है या जो लंबी दूरी को सफर नहीं, क्योंकि दौरा भी एक होता है छठ में, जो सूप होते हैं, जो फल होते हैं उन्हें लेकर पहुंचना होता है, खाली पैर ही छठ व्रतियों को घाट तक पहुंचना होता है। तो तीन किलोमीटर का सफर जो है आपको रोड छोड़ने के बाद यानी गाड़ियों को छोड़ने के बाद यहाँ तक सफर तय करना पड़ेगा। यानी इस बार का ये जो छठ घाट है उम्मीद ना के बराबर है कि पटना के कलेक्ट्रेट घाट, महेंद्रू घाट और जो अंटा घाट, ये तीन घाट पर जो छोटा एक जो पहुंच पथ बनता था वो नहीं बन पाएगा।
जी
इसको लेकर देखिए प्रमंडलीय आयुक्त ने कल निर्देशित भी किया है नगर निगम के अधिकारियों की आखिर क्या कुछ रहा, अभी तक के क्यों नहीं ये तैयारी कर पाए। देखिए ये ये देखिए तैयारी जरूर की जाती है, मगर अंतिम समय आज ही ये फाइनल हो पाएगा कि ये रास्ता बन पाएगा या नहीं बन पाएगा, क्योंकि हर साल इस समय तक जो है लिस्ट भी जारी हो जाती थी जिला प्रशासन की तरफ से और ये फाइनल कर दिया जाता था कि इन रास्तों का आप उपयोग करें, क्योंकि कल सुबह से ही जो लोग हैं वो लोग पहुंचेंगे। कुछ स्थानीय लोग भी हैं, उनसे हम जान लेते हैं कि क्या कहेंगे स्थानीय लोग। क्या आप लोग यहाँ के स्थानीय लोग हैं कोई?
जी जी जी।
ये इस बार आ, क्या लग रहा है, स्थिति क्या दिख रही है? अब हर साल तो यहाँ से जाने का रास्ता
सर काम लगा हुआ था तो कुछ देर पहले एक साहब जी आए हैं, काम बंद करवा दिए, बोले कि ये नहीं हो सकता, जो कि हमारा अपना लड़का लोग वहाँ लगा हुआ है, अब मजदूर लोग को बैठा दिए।
हाँ।
बताइए साहब, सबसे ज़्यादा भीड़ यही घाट पे लगती है।
हाँ। आप लोग मतलब यहाँ से जो सफर करके जाते थे, घाट तो सामने दिख रहा है मगर रास्ता नहीं बन पाया, पा...
जी जी ऐसा ही करके रास्ता है, यहाँ से एक पुल बनता है, ये पाइप लगा हुआ है वहाँ, उसके बाद आगे जाके एक पुल बनता है, बस साफ हो जाता है रास्ता।
रास्ता तो पानी होने के कारण नहीं बन पा नहीं बन पा रहा है, तो अगर फिर कैसे विकल्प आप लोग फिर क्या करिएगा?
पानी कहाँ है सर?
छठ तो करना रहता है हर जो जहाँ पे रहते हैं वहां से करते हैं लोग,
हम लोग तो बनाएंगे, लास्ट उम्मीद जो होगी देखी जाएगी।
खुद अपने से करेंगे,
जी कर रहे हैं, हमारा लड़का वहाँ काम कर रहा है।
ये सुरक्षित भी हो सकता है,
बिल्कुल, तो स्थानीय लोग भी यही चाह रहे हैं कि
नहीं होगा तो
लाइट वाइट भी कुछ नहीं है
छठ घाट सुरक्षित
ऐसा नहीं
यहाँ पर।
तरीके से श्रद्धालु वहां पर पहुंच सके और छठ पूजा किया जा सके।
है।
फिलहाल शुक्रिया तमाम तस्वीरों के लिए और तमाम जानकारी के लिए गौतम।